तो यहाँ पर अगर आप Xiaomi 11i device के यूज़र हो तो भाई आज का ये वीडियो आप Xiaomi 11i users के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट एंड बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर इंडिया पे Xiaomi 11i device के लिए MIUI 13 का एक और बहुत ही ज़्यादा कमाल का न्यू अपडेट रोल आउट होना भाई स्टार्ट हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कौन से वर्जन के दौरान एक और नया अपडेट इंडिया पे Xiaomi 11i device के लिए रोल आउट हुआ है, अपडेट का साइज क्या है एंड इस न्यू अपडेट के बाद आपके Xiaomi 11i device के अंदर आपको क्या क्या न्यू फीचर्स देखने को मिलता है Xiaomi की तरफ से। तो आज की इस वीडियो को जोर से लास्ट तक देखना। उससे पहले भाई चैनल पर नहीं आ रहे हो और Xiaomi के 11i device को आप यूज़ करते हो तो भाई फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन आ रहा है उसको भी आप ऑल पर सिलेक्ट कर लेना, क्योंकि फ्यूचर पे जो भी अपडेट इंडिया पे Xiaomi 11i device के अंदर आएगा उसका वीडियो आपको सबसे पहले हमारे इस यूट्यूब चैनल पे देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आएगी वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपका भाई का एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को एंड हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है और भाई Xiaomi 11i device को आप यूज़ करते हो तो फटाफट से अभी कभी हमारे टेलीग्राम चैनल पे एंड ग्रुप पे ज्वाइन कर लो, क्योंकि देखो ये जो अपडेट इंडिया पे रोल आउट होना स्टार्ट हुआ है Xiaomi 11i device के लिए, इस अपडेट का official OTA download links and update के सारे यहाँ पर ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल पे एंड ग्रुप पे देखने को मिल जाएगा। तो ओटीए लिंक से डाउनलोड करके अपडेट करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है हमारे टेलीग्राम चैनल पे एंड ग्रुप पे, भाई प्लीज ज्वाइन कर लेना। तो जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं Xiaomi 11i device के लिए इंडिया पे जो न्यू अपडेट रोल आउट होना स्टार्ट हुआ है, अपडेट का वर्जन है miui 13.0.4.0। जी हाँ भाई, आपने एकदम सही सुना, miui 13.0.4.0 version के दौरान इंडिया पे Xiaomi 11i device के लिए एक और नया अपडेट भाई Xiaomi की तरफ से रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। अगर आपके पास भी Xiaomi का 11i device है तो सबसे पहले आप आपके डिवाइस की सेटिंग्स पे जाओ, उसके बाद अबाउट फोन में जाओ, उसके बाद यहाँ पर सिस्टम अपडेटर सेक्शन पे जाके देखो ये जो miui 13.0.4.0 update है Xiaomi 11i device के लिए, आपके डिवाइस के अंदर यह अपडेट आपको देखने को मिला है या फिर आपके Xiaomi 11i device के अंदर यह अपडेट आपको देखने को नहीं मिला है अभी तक। अगर आपको अपडेट मिल गया है तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बात है, आप अपडेट कर लो। और यह अपडेट आपके डिवाइस के अंदर अगर आपको अभी तक देखने को नहीं मिला है तो ये जो वीडियो देख रहे हो इस वाले वीडियो को लास्ट तक देखते रहो, कैसे आपको अपडेट मिलेगा, कैसे आपके Xiaomi 11i device को अभी कभी अपडेट करेंगे, वो सब कुछ मैं आपको अच्छी तरीके से समझा दूंगा। तो बिना एक सेकंड स्किप करते हुए इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहो। तो इस अपडेट की साइज की बात करें तो 549 MB, जी हाँ 550 MB के आसपास एक मीडियम छोटा साइज का अपडेट देखने को मिला है यहाँ पर इंडिया पे।
Xiaomi 11i device के लिए। तो यहाँ पर अब हम लोग बात करते हैं MIUI 13.0.4.0 update के बाद आपके Xiaomi 11i device के अंदर आपको Xiaomi की तरफ से इंडिया पे क्या कहने फीचर्स देखने को मिलता है ऑफिशियली। तो सिस्टम के अंदर सबसे पहले अपडेटेड एंड्रॉयड रुपये तो अगस्त 2022, जी हाँ भाई आपने एकदम सही सुना, इस अपडेट के बाद आपको अगस्त 2022 का लेटेस्ट एंड्रॉयड रुपये देखने को मिलता है आपके Xiaomi 11i device के अंदर, जो एक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बात हो जाता है क्योंकि आपको एकदम लेटेस्ट इसी महीने का एंड्रॉयड रुपये मिला है इस अपडेट के बाद आपके Xiaomi 11i device के अंदर। उसके बाद यहाँ पर इंक्रीज सिस्टम सिक्योरिटी, तो इस अपडेट के बाद आपके डिवाइस के अंदर सिस्टम की जो सिक्योरिटी है उसको काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव एंड काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर दिया गया है, जो आई थिंक एक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बात हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर सिस्टम के अंदर इस MIUI 13.0.4.0 new update के बाद आपके Xiaomi 11 डिवाइस के अंदर एक और बहुत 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 ज़्यादा महत्वपूर्ण फीचर आपको मिलता है, जो है ऑप्टिमाइज सिस्टम परफॉर्मेंस। जी हाँ, इस MIUI 13.0.4.0 new update के बाद Xiaomi 11i device का जो सिस्टम का परफॉर्मेंस है उसको काफ़ी ज़्यादा भाई ऑप्टिमाइज कर दिया गया है। यानी इस अपडेट को करने के बाद आपका Xiaomi 11i device यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा स्मूथ चलने वाला है। जी हाँ भाई, आपके डिवाइस को ऐसे आप नॉर्मली यूज़ करोगे, कोई भी एप्लीकेशन को यूज़ करोगे, गेम खेलोगे, यहाँ पर कोई भी नॉर्मल काम करोगे, तो आपको पहले के मुकाबले इस MIUI 13.0.4.0 update के बाद आपको और भी ज़्यादा स्मूथ परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। यानी आपका Xiaomi 11i device और भी ज़्यादा स्मूथ अच्छा चलने वाला है। यानी आपका डिवाइस का जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है एंड ओवरऑल स्मूथनेस है उसको बढ़ा दिया गया है इस अपडेट के बाद। इसके बाद यहाँ पर फोन पे ऑप्टिमाइजेशन पे support for 5G network connectivity, तो 5G network connectivity को और भी ज़्यादा इंप्रूव एंड और भी ज़्यादा एनहांस कर दिया गया है इस अपडेट के बाद आपके Xiaomi 11i device के अंदर। उसके बाद यहाँ पर एक और आपको बहुत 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 ज़्यादा महत्वपूर्ण फीचर मिलता है, वो है बैटरी परफॉर्मेंस। जी हाँ, बहुत सारे लोगों को यहाँ पर देखो Xiaomi 11i device के अंदर भाई बैटरी ड्रेन इशू देखने को मिलता था, यानी जो बैटरी है बहुत जल्दी खत्म हो जाता था। तो इस MIUI 13.0.4.0 new Indian stable update के बाद आपके Xiaomi 11i device का जो बैटरी परफॉर्मेंस है उसको काफी ज्यादा इंप्रूव एंड ऑप्टिमाइज कर दिया गया है। यानी इस अपडेट को करने के बाद आपका Xiaomi 11i device के अंदर आपको बैटरी ड्रेन प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगा भाई। जी हाँ, बैटरी परफॉर्मेंस आपको काफी अच्छा मिलेगा इस MIUI 13.0.4.0 new update के बाद आपके Xiaomi 11i device के अंदर। जैसे आप गेम खेलोगे या फिर वीडियो एडिटिंग या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग, व्लॉगिंग, कोई भी काम करोगे अपडेट को करने के बाद, तो आपके Xiaomi 11i device के अंदर आपको पिछले अपडेट के मुकाबले इस अपडेट के बाद आपको अच्छा बैटरी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। उसके बाद देखो बहुत सारे लोग Xiaomi 11i device के अंदर गेम खेलते हैं, कोई पबजी खेलता है तो कोई फ्री फायर खेलता है, कोई BGMI खेलता है, तो कोई यहाँ पर कॉल ऑफ ड्यूटी गेम खेलता है। तो यहाँ पर जो चारों गेम का मैंने नाम बताया उनमें से आप कौन से गेम को खेलते हो वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। तो देखो गेमिंग परफॉर्मेंस को भी काफी ज्यादा इंप्रूव कर दिया गया है इस MIUI 13.0.4.0 update के बाद, क्योंकि देखो बहुत सारे लोग गेम खेलते हैं यहाँ पर फ्रेम ड्रॉप वगैरह, लैग वगैरह, बहुत सारे प्रॉब्लम देखने को मिलता है, थोड़ा सा यहाँ पर प्रॉब्लम होता है गेम खेलते टाइम। तो ये जो miui 13.0.4.0 new update है, Indian stable update Xiaomi 11i device के लिए, इस अपडेट के बाद आपके गेमिंग परफॉर्मेंस को भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव कर दिया गया है भाई। जहाँ यहाँ पर गेम खेलने में आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा, यहाँ पर आपको स्टेबल फ्रेम रेट के साथ अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा इस अपडेट होने के बाद यहाँ पर इंडिया पे आपके Xiaomi 11i device के अंदर, जो एक अच्छा बात हो जाता है। यानी आपको सारे बहुत ही अच्छे खासे फीचर मिल जाता है इस अपडेट के बाद आपके डिवाइस के अंदर। तो भाई यहाँ पर देखो, इस miui 13.0.4.0 नया इंडियन स्टेबल अपडेट के बाद आपके Xiaomi 11i device के अंदर आपको जो जो फीचर्स मिला है यहाँ पर इंडिया पे, वो सारे फीचर्स मैंने आपको बता दिया है। देखो सिर्फ नॉर्मल का अगस्त का सिक्योरिटी पैच मिला है, 5G network को थोड़ा सा यहाँ पर इंप्रूव कर दिया गया है, उसके साथ साथ सिस्टम की परफॉर्मेंस को या स्टेबिलिटी को थोड़ा सा इंप्रूव कर दिया गया है इस अपडेट के बाद। और कोई फीचर आपको देखने को नहीं मिलता है। अगर आपको कोई भी और एक्स्ट्रा फीचर मिलता है इस अपडेट के बाद Xiaomi 11i device के अंदर, वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। आप कमेंट करोगे तो मुझे पता चल जाएगा कि इस अपडेट के बाद आपको और क्या फीचर मिला है आपके डिवाइस के अंदर। तो यहाँ पर ये जो miui 13.0.4.0 update है Xiaomi 11i device के लिए, आपके डिवाइस के अंदर ये अपडेट अगर आपको अभी तक देखने को नहीं मिला है या फिर आपके Xiaomi 11i device के अंदर ये अपडेट आके तुरंत चला गया है, तो भाई आप क्या करेंगे? जी हाँ, आपको कुछ भी नहीं करना है भाई। जी हाँ, अगर आप अभी कभी अपडेट करना चाहते हो आपके Xiaomi 11i device को, तो यहाँ पर हमारे टेलीग्राम चैनल पे एंड हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे आपको OTA link मिल जाएगा। जी हाँ, सिंपल से आपको OTA file को डाउनलोड करना है एंड चूज अपडेट पैकेज के थ्रू आपके Xiaomi 11i device को आपको मैनुअली अपडेट कर लेना है। अगर आप अभी का भी अपडेट करना चाहते हो तो आपके डिवाइस को, तो देखो भाई आप मैनुअली अपडेट यहाँ पर कर सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, आपका फोन डेड वगैरह कुछ भी नहीं होगा। एंड फ्यूचर पे आपके Xiaomi 11i device के अंदर आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे जो यहाँ पर Xiaomi की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा यहाँ पर इंडिया पे। और देखो भाई, अगर आप मैनुअली अपडेट करना नहीं चाहते हो, ऑफिशियल अपडेट का वेट कर रहे हो, तो कम से कम यहाँ पर 7 से लेकर 10 दिन वेट करो। जी हाँ भाई, क्योंकि देखो Xiaomi 11i device के अंदर ये अपडेट यानी miui 13.0.4.0 update अभी सभी यूजर्स को देखने को नहीं मिला है। Xiaomi यहाँ पर धीरे धीरे रोल आउट कर रहा है, तो सभी यूजर्स को मिलने में कम से कम यहाँ पर एक हफ्ता टाइम लग जाएगा। तो एक हफ्ता वेट करो, एक हफ्ते के अंदर आपकी डिवाइस के अंदर डेफिनेटली अबाउट फोन में सिस्टम अपडेट सेक्शन पे ये miui 13.0.4.0 update आपको देखने को मिल जाएगा। तो भाई लोग, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो आज की इस वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, क्योंकि आपके एक लाइक हमारे लिए बहुत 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 ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। और आपकी दोस्त के पास अगर Xiaomi 11i device है तो ये वीडियो आप आपके दोस्त के पास शेयर जरूर से कर देना, ताकि आपके दोस्त को भी अपडेट की रिगार्डिंग सारे इन्फॉर्मेशन पता चल जाए। और यहाँ पर भाई चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन आ रहा है उसको भी ऑल पर सिलेक्ट कर लेना, क्योंकि फ्यूचर पे Xiaomi 11i device के अंदर जो भी अपडेट इंडिया पे रिलीज कर दिया जाएगा Xiaomi की तरफ से, उसका वीडियो आपको सबसे पहले हमारे इस यूट्यूब चैनल पे देखने को मिल जाएगा। तो फिलहाल दोस्तों आज का वीडियो बस यार इतना ही।